दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं moong dal idli. आप इडली तो खाए होंगे और आप सभी को पता होगा इडली काफ़ी हेल्दी होता है, लेकिन आज हम जो इडली बनाने वाले हैं ना, आप इसका दुगना ही हेल्दी होगा, क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं moong dal ki idli. तो सबसे पहले मैंने एक कप के करीब सूजी लिया है और वन फोर्थ कप के करीब यहाँ मैंने दही ली हूँ, क्योंकि ये जो है ना हाफ कप का कप है, तो इसलिए मैंने वन फोर्थ कप दही लिया। और अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि इसका घोल जो है पतला हो जाएगा। तो इसे हम अच्छे से मिला लीजिए। और ये जो इडली होता है ना, ये काफ़ी हेल्दी होता है क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा काफ़ी होती है, क्योंकि moong dal idli है और ये कम मॉर्निंग के लिए तो काफ़ी अच्छा रेसिपी है। तो तीन से चार घंटे के लिए हम इसे छोड़ देते हैं। और यहाँ मैंने सोक किया हुआ moong dal लिया है, इसे मैंने रात भर भिगो के रखा था। तो ये मैंने हाफ कप के करीब moong dal को भिगोने दे दिया था। तो अब हम इसे भी अच्छे से बैटर बना लेते हैं इसका। और अब ये moong dal के पिसे हुए पेस्ट को ना सूजी के पेस्ट में ऐड कर देते हैं। और इसे ऐड करने के बाद आप कोई भी सब्जियां ले सकते हैं। मैंने झिला हुआ यहाँ पे गाजर लिया है और बारीक कटा हरा धनिया यहाँ पे मैंने लिया है, फिर कैप्सिकम लिया है और गाजर लिया है, कैप्सिकम और ऑनियन लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम डालने के बाद इसे हम फिर से अच्छे से हम मिला लेंगे। आप चाहें तो इसमें बहुत सारी सब्जियां ले सकते हैं, जैसे गोभी ले लीजिए, पत्ता गोभी ले लीजिए, कोई भी सब्जी ले सकते हैं। और जाएगा नमक स्वाद अनुसार, जीरा और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, ताकि इसका इडली का अच्छा कलर आ जाए। और अब हम फिर से इसे अच्छा मिक्स, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप अगर इंस्टेंट बना रहे हैं तो आप चाहें तो इसमें इनो ऐड कीजिए, चाहे तो सोडा ऐड कीजिए, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसे अच्छे से चलाने के बाद अब हम थोड़ा सा इसमें सोडा ऐड करेंगे। सोडा इसलिए ऐड करेंगे ताकि ये जो इडली है ना काफ़ी स्पंजी बने और स्पंजी भी बने और सॉफ्ट भी बने। तो अब हम इसमें सोडा ऐड कर देते हैं थोड़ा सा। ये मैंने चुटकी भर सोडा ऐड कर दिया और फिर से हम इसमें मिला लेते हैं। और साइड में ना हम स्टीम करने के लिए पानी गर्म करेंगे इडली जार में, ताकि इडली स्टैंड में, ताकि इडली जार में हम इडली को डाल के उसमें डाल सकें। तो ये मेरी पानी गर्म हो चुकी है यहाँ पे। तो अब हम इडली जार में तेल लगा लेते हैं ताकि ये इडली जो है जब बन जाए तो इसमें चिपके नहीं। तो अब हम इडली के बैटर को थोड़ा-थोड़ा इसमें डाल लेते हैं। हाँ, और गैस का आ, पहले पानी जब तक पूरा गर्म ना हो जाए तब तक इडली जार को हमें उसमें नहीं डालना है, क्योंकि आ, आ, अब जब तक पानी खौलेगी नहीं तब तक इडली बनेगी नहीं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं और पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे छोड़ देते हैं। और अब हम चाकू की सहायता से, आप नाइफ की सहायता से चेक कर लीजिए आपकी इडली बनी है या नहीं बनी है। अगर चिपक, अगर आपके चाकू में नहीं लग रहा है तो मतलब आपकी इडली तैयार हो चुकी है। आप इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व कर लीजिए। Thank you.